Hello guys, welcome back to your own channel options guide. तो स्वागत है आपका एक और शानदार डेली मार्केट एनालिसिस वीडियो में। तो आज मोस्टली पूरा दिन मार्केट एक रेंज में ही ट्रेड कर रही थी, लेकिन लास्ट में हमने एक बहुत ही शार्प अप मूव देखा और मार्केट हायर लेवल्स पे ही क्लोज हुआ आज। लेकिन अगर आप चैनल पे नए हैं और आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो क्या कर रहे हो लाइफ में, चैनल को सब्सक्राइब करो यार। आज भी लेवल्स का मैजिक दिखाएंगे, कैसे परफेक्टली लेवल्स के अकॉर्डिंग मार्केट ने वर्क किया। Both Nifty and bank Nifty में पूरा डिटेल एनालिसिस जानेंगे, पहले चार्ट्स पे देखेंगे और फिर चलेंगे हमारी ऑप्शन चेन पे। कोई भी क्वेरी होती है, कुछ भी क्वेश्चन है आपके, आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, मैं वहां सबको आपको रिप्लाई कर दूंगा। चलिए अब एनालिसिस पार्ट पे आते हैं और सबसे पहले निफ्टी का एनालिसिस देखते हैं। मार्केट आज फिर से गैप अप ओपन हुआ। जो हमारा लेवल था 11,550 से 570, जो हमारा रेजिस्टेंस जोन था कल, उसे मार्केट में मॉर्निंग में गैप अप के साथ ही ब्रेक कर दिया। अब जैसे मार्केट ने ब्रेक किया उसके बाद जब एक लेवल रेजिस्टेंस ब्रेक हो जाता है तो वो क्या बन जाता है, सपोर्ट। एग्जैक्टली मार्केट में इसने एज अ सपोर्ट का वर्क किया। आप देखेंगे मल्टीपल टाइम्स मॉर्निंग में इसने सपोर्ट का वर्क किया, फिर दोबारा सपोर्ट का वर्क किया, और आप लेटर हाफ में भी देखेंगे तो इसने एग्जैक्टली एज अ सपोर्ट का वर्क किया। जो हमारी रैली स्टार्ट हुई वो इसी लेवल के सपोर्ट से स्टार्ट हुई थी डे एंड में। उससे पहले पूरा दिन मार्केट एक बहुत ही नैरो रेंज में 30-40 पॉइंट की रेंज में ही ट्रेड करता रहा पूरा दिन। लेकिन लास्ट में यहाँ देखिए मार्केट ने यहाँ से सपोर्ट लिया और फिर रैली कंटिन्यू हुई। जो हमारा टेलीग्राम ग्रुप है वहाँ मैंने अपडेट भी किया था, तो 11,610 ये वो लेवल होगा जहाँ तक आप अपने शॉर्ट्स कैरी कर सकते हैं। इसके बाद एक रैली आ सकती है। और मार्केट में एग्जैक्टली अगर आप ये लेवल देखेंगे, जो ये कैंडल जहाँ से स्टार्ट हुई है वो एग्जैक्ट लेवल था 11,610। इसी लेवल से ये रैली स्टार्ट हुई। मार्केट एग्जैक्टली हमारे नेक्स्ट लेवल को टेस्ट करती है और उसे ब्रेक भी कर देती है। अब ब्रेक करने के बाद फिर फर्दर अप मूव हमने बहुत ही शार्प देखा और मार्केट ने नेक्स्ट लेवल जाके टेस्ट किया 11,680। ये लेवल दो मैंने आज ही ड्रॉ किया है, लेकिन ये पिछले लेवल्स के अकॉर्डिंग ही ड्रॉ किया है। आपको एग्जैक्टली फिगर चाहिए तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, मैं आपको एग्जैक्ट लेवल दे दूंगा कि एग्जैक्ट लेवल कहाँ से पिक किया है। आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछेंगे तो मैं वो आपको, जो हमारा ग्रुप है वहाँ पे मैं आपको स्क्रीनशॉट वो सेंड कर दूंगा कि एग्जैक्टली इसी लेवल पे हमने प्रीवियसली भी वर्क किया था और वहाँ से ये लेवल आया। अब क्या मार्केट ने इस लेवल को एग्जैक्टली टेस्ट किया, फिर एक छोटा सा सेल ऑफ आया और मार्केट एवरेज लास्ट में क्लोजिंग होती है वो एवरेज क्लोजिंग हमने देखी। अभी मार्केट ऑलमोस्ट 11,660 पे क्लोज हुआ है, तो इंपॉर्टेंट लेवल रेजिस्टेंस के लिए क्या हो जाते हैं, फर्स्ट रेजिस्टेंस तो यही होगा 11,680। ये मैंने बिल्कुल न्यू ड्रॉ किया, ये पहले हमारे लेवल्स में नहीं था, ये मैंने आपको मैं दोबारा कंफर्म कर रहा हूँ। इसको ब्रेक करेंगे तो एक फर्दर रैली आएगी 60-65 पॉइंट्स की, वो लेवल होगा 11,745।
ये बहुत इंपॉर्टेंट लेवल हो जाता है। इसके बाद हम इस लेवल को ब्रेक करेंगे तो हमें सीधा रेजिस्टेंस देखने को मिलेगी 11,745 पे। इस लेवल पे सपोर्ट कहाँ आ रहा है? अब जो हमारा रेजिस्टेंस था अभी तक, अब वो मार्केट के लिए सपोर्ट बन चुका है 11,630, ये हमारा सपोर्ट लेवल होगा मार्केट में, ठीक है। तो रेजिस्टेंस 11,745 और सपोर्ट बन गया 11,630। लोअर साइड अगर ब्रेक भी करते हैं तो फिर से यही हमारा सपोर्ट जोन है अभी 11,550 से 570, ये हमारा इंपॉर्टेंट सपोर्ट जोन है। आज भी मार्केट ने एग्जैक्टली इस पे मल्टीपल टाइम सपोर्ट लिया और एक बहुत ही शार्प रैली भी इसी लेवल से हमने देखी मार्केट में, तो ये अभी भी इम्पॉर्टेंट है और होप आपको लेवल समझ आ गए होंगे। ये हमारा फर्स्ट जोन होगा जो हमारा सपोर्ट है, immediate support 11,630, immediate resistance 11,680 and फिर मेजर रेजिस्टेंस 11,745। ये निफ्टी के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट लेवल्स हैं कल के लिए। आगे के लिए भी वर्क करेंगे लेकिन कल के लिए स्पेशली ये इंपॉर्टेंट लेवल्स हैं। अब चल लेते हैं बैंक निफ्टी पे, वहाँ भी परफेक्टली हमने वर्क देखा है। ये हमारे बैंक निफ्टी का चार्ट है। बैंक निफ्टी भी गैप अप के साथ ओपन हुआ। मार्केट में मॉर्निंग में हमारा जो रेजिस्टेंस लेवल था 22,700, उसे ब्रेक करने की कोशिश की, लेकिन आप देखेंगे फर्स्ट कैंडल में भी वो फेल हो गया, सेकंड कैंडल में भी वो फेल हो गया और फिर कंटिन्यूस एक फॉल आया और ऑलमोस्ट हमने अपना लोअर लेवल टेस्ट किया। हमारा लेवल था 22,500 और मार्केट ने लो लगाया 22,520 I think, तो 180 पॉइंट 190 पॉइंट का हमने यह फॉल देखा और फिर मार्केट ने फिर यहाँ से बाउंस लिया। अब बाउंस देखिए एग्जैक्टली किस लेवल तक गया, बाउंस एग्जैक्टली फिर हमारे लेवल तक आया, 22,700 हमारा लेवल था। एग्जैक्टली मार्केट ने यहाँ से बाउंस लेना शुरू किया और एग्जैक्ट हमारे लेवल तक ही मार्केट ने फिर रेजिस्टेंस ली। मॉर्निंग में टेस्ट कर चुका था, सेकंड टाइम टेस्ट किया, फिर यहाँ से फिर से फॉल आई ऑलमोस्ट 120 130 पॉइंट्स की, से यहाँ से रेजिस्टेंस लिया। फिर मार्केट एक बहुत ही स्मॉल रेंज में ट्रेड करता रहा और फिर जब थर्ड टाइम टेस्ट किया मार्केट ने इस लेवल को, तो इस बार मार्केट ने ब्रेक किया और हमें काफ़ी अच्छा शार्प अप मूव देखने को मिला ऑलमोस्ट 200 पॉइंट्स का। और यहाँ पे ही हमारा डे एंड क्लोजिंग हमने देखी ऑलमोस्ट 22,850 के आसपास। तो अभी एग्जैक्टली हमारे दोनों लेवल्स के मिड में है, एग्जैक्टली दोनों लेवल्स के मिड में। आप देखेंगे रेजिस्टेंस 22,700 बहुत अच्छे से की, अब ये ब्रेक हो चुका है तो अब ये बहुत अच्छा सपोर्ट बन चुका है 22,700। फर्स्ट सपोर्ट मार्केट में यही मिलेगा मार्केट को, बैंक निफ्टी को स्पेशली 22,700। नेक्स्ट सपोर्ट है 22,500। ये दोनों मेजर हमारे सपोर्ट लेवल है। रेजिस्टेंस का देखने को मिल रहा है 23,000, एक बहुत ही मेजर रेजिस्टेंस है मार्केट में अभी, क्योंकि एक बार हम 23,000 को अगर ब्रेक करेंगे तो रैली फिर हमारा लेवल 100, 200, 300 पॉइंट्स पे नहीं है, फिर हमारा लेवल काफ़ी बड़ा है ऑलमोस्ट 550 पॉइंट्स का। मैं आपको लेवल दिखा देता हूँ, 23,550 हमारा नेक्स्ट लेवल होगा अगर हम 23,000 को ब्रेक कर देते हैं तो 23,000 साइकोलॉजिकल भी बहुत इंपॉर्टेंट लेवल है और वैसे भी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट लेवल है। इसे ब्रेक करेंगे तो फर्दर सीधा 550 पॉइंट्स की रैली हम मार्केट में देख सकते हैं। प्रीवियसली भी जब हम इसके अबव थे तब भी मैंने आपको ये कहा था ये लेवल ब्रेक होगा तो सीधा 500 पॉइंट प्लस का फॉल आ सकता है और हमें गैप डाउन से 600 पॉइंट का फॉल देखने को मिला था। तो अब भी वैसी एक्सपेक्टेशन है कि अगर इस लेवल को हम ब्रेक करेंगे तो एक बहुत ही अच्छी रैली आ सकती है मार्केट में। तो होप आपको बैंक निफ्टी में भी लेवल समझ आ गए होंगे। 23,000 बहुत इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है, ब्रेक करेंगे तो सीधा 500 प्लस पॉइंट्स की रैली आएगी। Support 22,700 and major support 22,500। ये लेवल्स होगा हमारे बैंक निफ्टी के। अब चल लेते ऑप्शन चेन पे कि वहाँ क्या डाटा दिख रहा है। कल के डाटा के अकॉर्डिंग हमें 11,600 पे बहुत ही मेजर रेजिस्टेंस देखने को मिल रही थी, लेकिन आज इंट्राडे में पूरा डाटा चेंज हो चुका है। मैंने आपको पहले भी कहा है ये लेवल्स में जैसा एड ऑन इंट्राडे में होता है ये पूरे लेवल्स फ्लिप हो जाते हैं। यहाँ पे बहुत देखिए आप कॉल अनवाइंडिंग हुई है सारे लेवल्स पे, 11,600, 11,550, 11,500 सब लेवल्स पे, और काफ़ी अच्छी अनवाइंडिंग हुई है 7 लाख, 8 लाख, 6 लाख। तो यहाँ पे अनवाइंडिंग हुई है। और इस साइड आप पुट राइटिंग देखिए, इंट्राडे में 25 लाख पोजीशंस ऐड हुई हैं 11,600 पे। ये हमारे लिए बन चुका है सपोर्ट 11,600, जो अभी तक हमारी मेजर रेजिस्टेंस था। इस OI के एड ऑन से अब ये बन चुका है सपोर्ट। लेकिन फिर भी अभी भी सेम केस है, सेम सिनेरियो, जैसा आज यहाँ एड ऑन हुआ, कल अगर फिर से डाटा चेंज हो सकता है, एड ऑन हो सकता है, तो फिर हमारा लेवल्स फिर से डिफरेंट हो जाएंगे। लेकिन अभी के डाटा के अकॉर्डिंग 11,600 अब मार्केट में ऐसा सपोर्ट का वर्क करेगा। रेजिस्टेंस कहाँ देखने को मिल रही है? अब रेजिस्टेंस मिल रही है 11,700 पे। मैक्सिमम OI भी हमारा यहीं पे है, एड ऑन हुई है, थोड़ी कॉल राइटिंग हुई है यहाँ पे, पर ओनली 4 लाख पोजीशंस। और पुट साइड में ओवरऑल OI बहुत कम है, 6.6 लाख, और यहाँ पे 27 लाख, तो मोर देन 20 लाख का गैप है। तो अभी के डाटा के अकॉर्डिंग तो बहुत अच्छी रेजिस्टेंस है, लेकिन कल आज की तरह ही अगर यहाँ ऐड ऑन हो जाती है पोजीशंस 25 लाख, तो जो गैप है वो तो कवर अप हो जाएगा, तो मार्केट फिर से रैली कर सकती है। तो हमें देखना होगा कल किस साइड OI हमारा बिल्ड होता है और उसके अकॉर्डिंग फर्दर हमें ट्रेड्स देखने को मिलेंगे। तो रेजिस्टेंस है 11,700, सपोर्ट है 11,600 पे। OI intraday में चेंज होता है तो उसके अकॉर्डिंग हमारे लेवल्स फिर से चेंज हो जाएंगे। अभी के अकॉर्डिंग यही है। आज मार्केट इसलिए इतनी बुलिश है क्योंकि बहुत अच्छी पुट राइटिंग हुई है सारे लेवल्स पे, 11,500, 11,550, 11,600 पे बहुत ही अच्छी पुट राइटिंग हुई, इसीलिए हम इतना लास्ट में एकदम हमें बुल रन देखने को मिला मार्केट में। तो ये आज का ओवरऑल एनालिसिस हो गया फ्रेंड्स। होप आपको लेवल समझ आ गए होंगे। लेवल्स के अकॉर्डिंग अपने ट्रेड्स आप एग्जीक्यूट करेंगे तो आपकी प्रोबेबिलिटी ऑफ सक्सेस इंक्रीज हो जाती है। तो आज की वीडियो में इतना ही फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.